राष्ट्रे राजधानी दिल्ली के साकेत कोट परिसर में शुक्रुवार को चार राउंड फायरिंग की घटना से अफरा तफरी मज़ गई राधानाम की महिला पर सुबा साड़े दस बजे कोट नमबर तीन के बाहर चार से पांच राउंड फायरिंग की गई ऐसे में महिला को पेट और हाथ में तीन गोलियां लगी है और एक वकील भी गोली लगने से खायल है वहीं फायरिंग की तुरंद बाद ही आरोपी कैंटीन के पीछे गेट से निकल कर फरार हो गया ऐसे माब इस मामले पर सियासत भी शुरू हो गई है इस मामले को लेकर सीयम अर्विन के इज्रिवाल ने कहा है कि दिल्ली में कानून विवस्ता पूरी तरह से चर्मरा गई है दूसरों के कामों में अर्चन करने और हर बात पर गंदी राजनीती करने की बजाय सबको अपने काम पर ध्यान देना चाहिए और अगर नहीं समलता तो इस्तिफा देना चाहिए ताकि कोई और कर ले लोगों की सुरक्षा राम भरो से नहीं छोड़ी जा सकती वहीं आमाद्मी पार्टी के नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारद्वाज ने दिल्ली की कानून विवस्ता का हवाला देते हुए LG से सवाल पूछा है दिल्ली जल्गोंड के तो सीवर ट्रीट्मेंट प्लांट में पहुँच जाते हैं उस साकेत कोट परिसर में भी तो LG साब को फोटो खिचानी है जहां पर महिला के ओपर हमला हो गया द्वारका में वकील की अत्या हो गई वहां तो उसके घर पर जाके LG साब का फोटो खिचाहेंगे यह तो इनका काम है वहीं कॉंग्रिस नेता श्रीनिवास बीवी ने भी ट्वीट करके कानून विवस्था पर सवाल उठाए हैं उन्होंने ट्विटर पर लिखा की दिल्ली की एक अदालत में एक महिला को वकील की पोशाक में आया अपराधी ने सरयाम कोलियों से भून दिया ना पुलिस कहीं नजर आई ना किसी ने अपराधी को रोकने का प्रयास किया देश के मौजूदा लौ एन ओर्डर की ये ताज़ा तस्वीर है आपको बता दें कि महिला का आरोपी से पैसे का विवाद है आरोपी ने महिला के खिलाफ धोका धड़ी का केस कराया था महिला ने पैसो को दुगुना करने के वादे से आरोपी से पैसे लिये थे उसी मामले को लेकर ये दोनों कोट आये थे इस महिला पर धोका धड़ी के और भी मामले चल रहे है ऐसे में महिला अदालत में बयान देने के लिए पहुची और इसी दोरान उस पर फारिंग कर दी गई